Hello and Welcome to My Kitchen, The K-Kitchen आज K-Kitchen के इंदर हम बनाने वाले हैं एक ऐसी सिंपल सी डिश जो शायद इंडिया की सबसे खूबसूरत स्टेट से है चम्मू एन कश्मीर ये जो डिश है इसका नाम है कश्मीरी दम आलू सबसे पहले हमें मस्टर्ड ओल को गरम करना है जब तक मस्टर्ड ओल गरम हो रहा है हम इस्तमाल करेंगे ये छोटे वले पोटेटोस ना इन पोटेटोस पर ये छोटे चोटे आइस बनी हुए है ना आज एक्टेली देम बट काफी सादा वेस्टेज हो जाएगी सब्सक्राइब करेंगे जब हम इसे इस तरीके से प्रिक करते हैं फोटेटोस अईल इसके अंदर तक जाता है ये तईयार है पोटेटोस इसे अब हम गरम तेल के अंदर फ्राई करेंगे ध्यान रखना है कि जो इसको फ्राई कर रहे है इस वक्त ausर्फ हाफ डन करना है यानि आधा ही पकाना है पूरानी पकाना आदा पकने के बाद इसे हम निकालेंगे, ठंडा करेंगे, फोक से प्रिक करेंगे और एक बर दुबारा से इसे फ्राइ करेंगे ऐसा करने से क्या होगा? जो इसका जो अंधर सेंटर है वो बिल्कुल क्रीमी सॉफ्ट हो जाएगा उसके अंदर एक जाल सा बन जाएगा और जब आप उसे करी में डालेंगे वो पूरा का पूरा जाल करी को सोब कर लेगा आप यह आप अलमोस्ट देर, आम इन हाफ कोक्ट इस स्टेश पे से आम बार निकाल लेंगे तैं, ना अलका सा इसे ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद दूबार से फोक से प्रिक करेंगे फिलाल इसे यहां रखते हैं, ओईल को यहां पर होट रखेंगे और अब हम तयारी करेंगे दम आलू की ग्रेवी यह जो mustard oil है, इसी में से थोड़ा सा हम पैन में डालेंगे, जब तक पैन और ओल दुबारा से गरम होते हैं, हम लोग योगर्ट के अंदर, यह है सौंफ का पाउडर, और यह है ड्राइड जिंजर, याने की सौंथ का पाउडर, ना, just mix it nicely, और इसे हम यहां रहाँ होगे, और is hot, hot oil के अंदर, हम डालेंगे, मोटी लाइची, हलका से, ब्रेक कर लेंगे, इसमें जाएगा, इसमें जाएगा, शाही जीरा, और हींग, हींग is very very important, quick stir, और इसमें डालेंगे, one of the most loved spice in India, कश्मीरी चीली पाउडर, and let me tell you, आप नौर्थ में हो, साउथ में हो, एसमें हो, हर कोई बोलता है, कश्मीरी चीली पाउडर, बोट अच्छा पाउडर है, क्योंकि इसका एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही कम-spicy होती है, now, you need to be ready with a dash of water, इसमें जाएगा, कश्मीरी चीली पाउडर, इसमें नीकि अफितड नाइस, डीप रैड कला, पाने अमिस्ये डालते है, ताकि आकि मिर्ची जले न, एक हम दोलं कोमझ तो तर अब हम हम एसमें डालें के ना-गर्ट, और योगर्ट डाले के बाद हमें असमें तर बहुत है, क्श्मीरी चलाना है, अगर्ण डालें के बहुत है और इसे अच्छा सा बॉइल देंगे जब तक कि ओईल उपर ना जाए जब तक यह पक रहा है हम लोग यह जो हाफ दन पोटेटोस हैं इसे एक बार फिर से फोक से यूँ प्रिक कर लेंगे आप चाहें तो तुथपिक का भी इस्तमाल कर सकते हैं ना इसे हम दुबारा से गर्मा गरम तेल में डालेंगे डालेंगे फ्राइ करने के लिए for the second time again medium slow flame पे आराम से पकाना है इस करी का ओई उपर अगया अधिस टेज इसे हम हलका कर देंगे we've got the potatoes ready और यह सीधा जाएंगे इस करी के अंदर कश्मीरी स्टाइल दम आलू इस पूरी की पूरी करी को सोक करना है इसको हम ठक कर पकाएंगे मंद आज पर लिकिन हलका सा पानी डाल देंगे इसमें just a little water इसे कबर करके दस मिन तक पकाना है जब तक यह पकता है मैं इसकी प्लेटिं की तैयारी कर लू है जो लिक्विट था वो अल्मोस्ट सारा पोटेटोस ने सोक लिया है और आज अल्मासाला भी काफी थिक हो गया है विच मेंस कश्मीरी दम अलू तयार है वाँ लू कि अटाएंगे आज दाएंगे ने मासालेदार फ्लेवर फुल पोटेटोस अ नाइस फ्रेश स्प्रेग अजिव पूरिया अजिव प्रेटिया थ हमारा कश्मीरी दम अलू इस रेड़ी